नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनुंदर और एक बहुत ही अफसोस जनक खबर है मेरे पास करोना से जुड़े हुई करोना काल में लोग जहां अपने हाथों में लाखों रुपया लेकर के घूम रहे हैं कि उनका इलाज ठीक से हो जाए उनकी जान बच जाए वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं जो लोगों की जान लेने पर तुले हुए हैं और पैसा कमा रहे हैं और ऐसे ही एक फैक्ट्री पकड़ी गई है जहां पे नकली ऑक्सिजन फ्लो मीटर बनाए जा रहे थे और इससे भी आदा डर की बात ही है कि 400 लोगों को यह लोग नकली ऑक् मैं आपको बता दू कि फर्जी ऑक्सिजन फ्लो मीटर मरीजों की जिंदकी के लिए बेहद खतरनाक हो सकता है क्योंकि फ्लो मीटर से ही पता चलता है कि मरीज का ऑक्सिजन लेवल कितना है और स्लेंडर से जब ऑक्सिजन की सप्लाई की जाती है तो उसे कितनी मात्रा में ज जान जा सकती है और नजाने कितने मरीजों की जान गई भी होगी मैं आपको पूरी कहानी बताती हूँ कि किस तरीके से पुलिस ने इस पूरी टोली को पकड़ा है करोना की हमारी में जैसा कि मैंने आपको बताया कि आक्सीजन लेवल की जाच जो है बेहद माहिने रखती है और मेरट में ऐसे हलात का फायदा उठा करके नकली आक्सीजन फ्लो मिटर बनाने माले गिरो का पुलिस ने परदा फास किया है और यही नहीं पुलिस ने इनके पास लोगों को गरिफतार भी किया है और आप सोच भी मिटर बना रहे थे यह केवल आठवी पास लोग हैं यह पूरा काम जो है लिसाडी गेट के एक मकान में हो रहा था और सर्विलोंस की एक टीम ने इसको अंजाम दिया सबसे पहले इस टीम के मनोज दिख्षित को साधे कपड़ों में एक ग्रहात बना करके वहां बेजा गय और लगवग दो घंटे की जाज परदाल के बाद यह पता चला कि मकान के अंदर फ्लो मिटर बनाने की फैक्टरी सल रही है और इस गिरोह का सरगना इम्रान है जो बुनकन अगर थाना के लिसाडी गेट का रहने वाला है सर्विलन्स टीम के परभारी मरोज दिख्षित ने करोना ने रफ्तार पकड़ी तो उसके दिमाग में आया कि वो पैसा कैसे कमाए तो उसने फरजी ऑक्सीजन फ्लो मिटर बनाने का काम शुरू कर दिया एक ऑक्सीजन फ्लो मिटर को 25 से 35,000 रुपे तक में बेचा जा रहा था अब पिछली दो महिने में उसके पूरे टीम न चार से 5,000 लोगों को नकली ऑक्सीजन फ्लो मिटर की सप्लाई किये हैं तो आप जान सकते हैं कि कितने मरीजों की जान गई होगी अभी ये किसी को नहीं पता और अभी ये पता लगाया जा रहा है कि ऑक्सीजन ये जो नकली ऑक्सीजन फ्लो मिटर है कहा कहा इनको हैं उनको भी बराम्त किया है और लोगों की एक लिस्ट भी उन्होंने ली हैं जहां पर वह नकली ओक्सीजन flower मीटर को सब्लाई किया गया है और ज्यादा तर जो बात होती थी वो विट्ट्सैप झाल पे होते थी ताकि पुलिस की पकड़ में यह लोग ना आ सके पुलिस ने इस इम्रान के अलावा दो तिन और लोग भी आज ग्रिफतार किये हैं तो दोस्तों ये एक पड़ी गिरौनी घटना क्या कहें गिरौनी हरकत है जो लोगों की जान से खिलवार कर रहे थे बहुत सारे वाटसेप पे आप आसकल मैसेज देख रहे होंगे कि लोग किस तरीके से लोगों की मदद कर रहे हैं कोई किसी को खाना दे रहा है किसी ने अपना मैसेज छोड़ा हुआ है कि ये उसक का कॉंटेक्ट नंबर है अगर किसी को दवाई की जरूरत है तो वह इस जगा पर कॉंटेक्ट करें उससे दवाई दी जाईगी इस जगा पर कॉंटेक्ट करें उसे खाना दिया जाएगा इस तरीके के लोग भी हैं और यह देखिए जो नकली ऑक्सीजन फ्लो मिटर बना सीधे सीधे नजाने कितने हजारों लोगों की जान से इन लोगों ने खिलवाल कर दिया है ऐसे लोगों को अब क्या सजा होगी यह तो वक्ती बताएगा लेकिन पुलिस की ग्रिफ्ट में आ गए हैं जो भी कारवाई होगी वो मैं आपको यह साथ शेयर करूंगी अपडेट दूंगी आपको आप करोना काल का भी प्रोटोकल फॉलू करें जरूरी हो तबी घर से भाहर निकले और बेवजा बिलकुल भी भाहर न निकले अपना ख्याल रखें अपने परिभार का ख्याल रखें जय हिन जय भारत